कड़ाके की ठंड से लोग अपने घरों से नहीं निकल रहे हैं, रजाई से नहीं निकल रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं बिहार की सियासत इस कदर गर्म है। जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह के हटने के बाद यानी अब जो है nitish kumar को नए राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया गया है, इसको लेकर अब बिहार की सियासत गर्म है। ऐसे में वहीं आपको बता दें कि लगातार बैठकों का दौर शुरू हो गया है बिहार में। जब से nitish kumar ने राष्ट्रीय अध्यक्ष का कमान संभाला है तब से दिल्ली से लेकर बिहार तक सियासत गर्म है। ऐसे में आपको बता दें कि इस वक्त बीजेपी दफ्तर में भी हलचल तेज है और बिहार के बीजेपी पटना की दफ्तर की बात करें तो बैठकों का दौर चल रहा है। बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष Samrat Choudhary के नेतृत्व में ये बैठक जो है शुरू हो चुकी है। ऐसे में कहीं ना कहीं अब बिहार में बड़ा खेल हो सकता है, क्योंकि भले लगातार के जो है बीजेपी के तरफ से ये बयान आ रहे हैं कि nitish kumar के लिए सारे दरवाजे जो है वो बंद है, लेकिन कहीं ना कहीं अंदरूनी खाने में ये खबरें हैं कि nitish kumar जल्द ही एनडीए का दामन थाम सकते हैं। भले लगातार इस तरह के बयान जदयू के तरफ से भी आ रहे हैं कि एनडी गठबंधन के साथ रहेंगे, इंडिया गठबंधन के साथ रहेंगे, लेकिन nitish kumar ने अपने हाथ में जब से राष्ट्रीय अध्यक्ष का कमान लिया है तब से वो भी एक्शन में नजर आ रहे हैं। दिल्ली में राज्य इकाई की बैठक nitish kumar कर रहे हैं, तो वहीं भाजपा की ओर से भी बैठकों का दौर चल रहा है और कहीं ना कहीं अपने बूथ स्तर पर भाजपा जो है 2024 के लिए रणनीति बना रही है और किस तरीके से अपनी पार्टी को मजबूत करने के लिए 40 में से 40 सीटों बिहार में कब्जा हो बीजेपी का, उसको लेकर ये रणनीति बनाई जा रही है। तो ऐसे में कहीं ना कहीं nitish kumar एक बार फिर से पलटी मार सकते हैं, ये आशंका जताई जा रही है और सूत्रों के हवाले से ये खबर भी है। लगातार भले वहीं एक तरफ बात करें तो तेजस्वी यादव ने अपना विदेश दौरा भी रद्द कर दिया है, लेकिन ये भी खबर सूत्रों के हवाले से है। अब इसको लेकर अटकलों के बाजार गर्म है सियासत में। अब देखना होगा कि इस बैठक का असर बिहार की राजनीति पर कितना पड़ता है भाजपा की ओर से, ये तो आने वाला वक्त ही बता पाएगा। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए आप बने रहें live India har pal के लिए।